हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग animal kingdom प्राणी जगत और जो चैप्टर नंबर है वो फोर है, ये एनसीईआरटी से पूरा क्लियर कर लेंगे। एनसीईआरटी से अगर हर पॉइंट क्लियर हो जाएगा तो आप लोग animal kingdom से अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो हंड्रेड परसेंट आप लोग गलत नहीं करेंगे। बट आपको क्या करना है, एकदम क्लियर करते हुए सभी पॉइंट चलना है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला वाला है और ये वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं बनेगी, छोटी वीडियो बनेगी। छोटी छोटी वीडियो में सब एकदम क्लियर करा देंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। ये देखिए, वर्गीकरण का आधार और प्राणियों का वर्गीकरण हमको पढ़ना है। जब आप अपने चारों ओर देखते हैं तो आप प्राणियों का विभिन्न संरचना एवं स्वरूपों में पाते हैं। अब तक लगभग दस लाख से अधिक प्राणियों का वर्णन किया जा चुका है, अतः वर्गीकरण का महत्व अधिक हो जाता है। इससे नई खोजी गई प्रजातियों को वर्गीकरण में उचित स्थान पर रखने में सहायता मिलती है। तो क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है कि क्लासिफिकेशन हम क्यों करते हैं। मान लीजिए कोई भी एनिमल हो, कोई भी एनिमल का क्लासिफिकेशन क्यों करते हैं, तो ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा भी गया है कि वर्गीकरण क्यों करते हैं। तो वर्गीकरण हम लोग इस कर इसलिए करते हैं, ऑप्शन में यही मिलेगा, इससे नई खोजी गई जो न्यू स्पीसीज खोजी जाती हैं, जो न्यूली स्पीसीज डिस्क्राइब की जाती हैं, खोजी जाती हैं, उनको अच्छे से अच्छे से रखने के लिए, मतलब सिस्टमेटिक पोजीशन में रखने के लिए क्या किया जाता है, वर्गीकरण किया जाता है। तो नई खोजी गई प्रजातियों को वर्गीकरण में उचित स्थान पर रखने में सहायता मिलती है, इसीलिए हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है और पूछे जाने के चांस रहते हैं कि क्लासिफिकेशन हम लोग क्यों करते हैं। नेक्स्ट वर्गीकरण का आधार देख लेते हैं कि एक क्लासिफिकेशन का क्या बेस रहता है, क्लासिफिकेशन क्यों करते हैं। क्लासिफिकेशन जो होता है ये प्राणियों की संरचना एवं एवं आकार में विभिन्नता होते हुए भी उनकी कोशिका व्यवस्था, ये जब हम लोग मतलब किस बेस पे हम लोग पहचानेंगे कि वर्गीकरण का आधार क्या होता है, कैसे हम लोग जैसे मान लीजिए कोई एनिमल हम लोग को डिस्कवर किया गया तो उसको कैसे पहचानेंगे कि किस क्लास में किस किंगडम में उसको रखा जाए, तो उसको पहचानने के लिए उनकी कोशिका व्यवस्था देखेंगे, शारीरिक सममित देखेंगे। शारीरिक सममित क्या होती है, ये बॉडी सिमेट्री जो होती है, और परगुहा की प्रकृति देखेंगे, जो सीलोम होता है उसी को परगुहा कहते हैं, और पाचन तंत्र देखेंगे, डाइजेस्टिव डाइ जो डाइजेस्टिव होता है वो देखेंगे और उसका डाइजेस्टिव पैटर्न क्या होता है, और सर्कुलेटरी देखेंगे कैसे वो परिसंचरण तंत्र उसका देखेंगे उसके आधार पे, और जनन तंत्र रिप्रोडक्टिव सिस्टम की तंत्र की रचना में कुछ आधारभूत समानताएं पाई जाती हैं। इस विशेषताओं को वर्गीकरण के आधार के रूप में प्रयुक्त किया गया है। इसमें इनमें से कुछ का वर्णन यहाँ किया गया है। तो उनका क्या-क्या हम लोग देखेंगे, उनका देखेंगे कि उनका अरेंजमेंट ऑफ सेल कैसे है, बॉडी सिमेट्री उसमें कैसी पाई जाएगी, और बॉडी सिमेट्री के बाद नेचर ऑफ सीलोम कैसे पाया जाएगा, और नेक्स्ट उनका पैटर्न, डाइजेस्टिव पैटर्न क्या होगा, और परिसंचरण तंत्र जिसको क्या कहते हैं इंग्लिश में सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं, या फिर जनन तंत्र रिप्रोडक्टिव सिस्टम के आधार पर। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जो इनका क्या होता है, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी बार क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। यद्यप प्राणी जगत के सभी सदस्य बहुकोशिकीय होते हैं, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो all members of animal, animal के जो सभी मेंबर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। तो जितने भी एनिमल्स के एनिमल्स होते हैं वो क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर बहुकोशिकीय होते हैं, लेकिन सभी एक ही प्रकार की कोशिका के संगठन को प्रदर्शित नहीं करते। उदाहरण के लिए स्पंज में जो स्पंज होता है में कोशिका बिखरे हुए समूहों में होते हैं, तो स्पंज जो होता है एग्जाम्पल दिया गया है, स्पंज सेल जो उनके होते हैं वो लूजली एग्रीगेट होते हैं, they exhibit cellular level organisation. ये देख लीजिए, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्पंज में कोशिकीय स्तर, ये देख लीजिए वह कोशिकीय स्तर का संगठन दर्शाती हैं। तो इसमें पूछा जाता है कि इसमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कौन सा पाया जाएगा, तो cellular level of organisation sponge में पाया जाता है। यहाँ से आप लिख सकते हैं स्पंज में कौन सा ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, तो C E double L U L A R cellular, cellular level, L E V E L level organisation, O R G A N I N A T I O N पाया जाता है। क्या पाया जाता है, सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन। तो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा भी गया है। फिर नेक्स्ट आगे हम लोग चलेंगे, कोशिकाओं के बीच श्रम का कुछ विभाजन होता है। सिलेंट्रे सिलेंट्रेट कोशिकाओं की व्यवस्था अधिक होती है, उसमें कोशिकाएँ अपना कार्य संगठित होकर ऊतक के रूप में कार्य करती हैं, इसलिए उसे ऊतक स्तर का संगठन कहा जाता है। अब ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन किसमें पाया जाता है, तो सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में। सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में इसे ऊतक स्तर का संगठन कहा जाता है। किसमें, ये सिलेंट्रेट में। यहाँ आप लिख सकते हैं सिलेंट्रेट और यहाँ पे आप टीनोफोर भी लिख सकते हैं। तो सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में पूछा जाता है कि कौन सा लेवल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, तो टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। नेक्स्ट, इससे उच्च स्तर का संगठन जो प्लेटीहेलमिन्थीज के सदस्य तथा अन्य उच्च संघों में पाया जाता है, जिसमें ऊतक संगठित होकर अंग का निर्माण करते हैं और प्रत्येक अंग एक विशेष कार्य करते हैं। तो इसमें क्या पाया जाएगा, पूछा जाता है बॉडी जो इसमें कॉम्प्लेक्स सिस्टम पाया जाता है, टिश्यू लेवल पाया जाता है, और यही टिश्यू मिलके क्या बनाते हैं, आर्गन लेवल बनाते हैं। तो इसमें प्लेटीहेलमिन्थीज जो इसमें एग्जांपल दिया गया हायर लेवल की बात कर रहा है, तो इसमें आर्गन लेवल पाया जाता है।
तो next Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata and Chordata दिया गया है, जिसमें organ system level of organisation पाया जाता है। जैसे ये देख लीजिए दिया गया है एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्म तथा रज्जुकी के अंग मिलकर तंत्र के रूप में शारीरिक, शारीरिक कार्य करते हैं। प्रत्येक तंत्र का एक विशिष्ट कार्य करता है। इस तरह की संरचना अंग तंत्र के स्तर का संगठन कहा जाता है। संगठन मीन्स क्या, आर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। तो ये पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर फर्स्ट से देख लीजिए, इसमें क्या एक और पॉइंट देख लीजिए, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है कि प्लेटी हेलमिन्थीज में क्या पाया जाता है, प्लेटी हेलमिन्थीज में क्या होता है। चलिए अभी एकदम क्लियर करते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ से पढ़िए, विभिन्न प्राणी समूहों में अंगतंत्र विभिन्न प्रकार की जटिलताएं प्रदर्शित करते हैं। उदाहरण के लिए पाचन भी अपूर्ण व पूर्ण होता है। अपूर्ण पाचन तंत्र में एक ही बाह्य द्वारा होता है, मतलब एक ही छिद्र होता है, उसी से खाते हैं, उसी से निकालते हैं, जो मुख तथा गुदा दोनों का कार्य करता है, जिसे प्लेटी हेलमिन्थीज कहते हैं। तो प्लेटी हेलमिन्थीज में पूछता है कि इसमें जो होता है क्या होता है, इनकम्प्लीट होता है, single opening outside of the body होती है, एक सिंगल ओपनिंग होती है जो दोनों का फंक्शन करती है, माउथ और एनस का, माउथ और एनस का दोनों फंक्शन करती है। किसमें होता है ये, इसमें होता है किसमें, प्लेटी हेलमिन्थीज में। तो ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो प्लेटी हेलमिन्थीज में एक ही क्या पाए जाते हैं, एक ही आपको छिद्र मिलेगा जो एनस और माउथ का दोनों फंक्शन करता है। तो ये आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं और लिख सकते हैं। प्लेटी हेलमिन्थीज आपका एग्जाम्पल एकदम रटा होना चाहिए। एक बार क्वेश्चन ऐसे भी पूछा गया था कि प्लेटी हेलमिन्थीज में कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है कि इनकम्प्लीट, तो लिख सकते हैं आप कि प्लेटी हेलमिन्थीज में कंप्लीट पूर्णतया डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं पाया जाता, incomplete, I N C O M P L E T E, incomplete digestive system, D I G E S T I V E digestive system पाया जाता है। S Y S T E M incomplete digestive system किस में मिलेगा आपको, प्लेटी हेलमिन्थीज में। तो ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, कैसे आपको पता चलेगा कि incomplete digestive system, incomplete digestive system ऐसे पता चलेगा, अगर कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है तो उसमें C O M P L E T complete digestive system होगा तो उसमें क्या आपको दिखेगा, उसमें एनस आपको मिलेगा और एनस भी मिलेगा और माउथ भी होगा। बट इसमें तो एक ही होता है कि जो दोनों का फंक्शन करता है, इसीलिए तो प्लेटी हेलमिन्थीज को कहते हैं क्या कि इसमें इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाएगा। नेक्स्ट हम लोग फर्स्ट और सेकंड इसमें देख लेते हैं, ओपन टाइप और close type. Open type circulatory system और क्लोज टाइप काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओपन टाइप किसमें होता है और क्लोज टाइप, वो जिसमें ब्लड का सर्कुलेशन जो होता है वो हार्ट से तो होता है बट सेल्स एंड टिश्यू में डायरेक्टली उसमें चलता रहता है, तो उसको खुले परिसंचरण कहते हैं। जैसे देख लीजिए, तंत्र में रक्त का बहाव हृदय से सीधे बाहर भेजा जाता है तथा कोशिका एवं ऊतक सेल्स एंड टिश्यू इसमें डूबे रहते हैं, तो इसको खुले परिसंचरण तंत्र कहते हैं। और बंद परिसंचरण में क्या होता है, इसमें बेसल्स यूज होती हैं। रक्त का संचार हृदय से भिन्न भिन्न व्यास की वाहिकाओं का द्वारा होता है। उदाहरण धमनी, शिरा, कोशिकाएं में इसमें बहती हैं। तो वेन्स हो गया एंड कैपिलरी आर्टरी सब इसमें यूज होती हैं, किसमें, क्लोज टाइप में। अब काफ़ी बार क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, एग्जाम्पल दिया जाता है कि खुले परिसंचरण तंत्र आपको किस, किस फाइलम में मिलेगा, तो आप लिख सकते हैं कैसे, आप लिख सकते हैं इकाइनोडर्मेटा, ऐसे हम तो लिखे थे, एच लिख लिए थे और ई एम ए हेमा लिख लिए थे। ई से इकाइनोडर्मेटा आप लिख लीजिए। अब ये चलिए बता देते हैं, E C H I N O echino, D E R M A T A Echinodermata, और एम से क्या हो जाएगा, मोलस्का हो जाएगा। मोलस्का आप लोग लिख लीजिए, एम ओ कैसे, चलिए हम ये भी लिख देते हैं, नहीं तो फिर M O L U S C A Mollusca हो जाएगा। और नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या होगा, ए, ए से क्या आप लोग लिखेंगे, ए से लिखेंगे आर्थ्रोपोडा, ए से लिख लीजिए ऐसे A R T H O arthro P O D A arthropoda. तो ये सब पाए जाते हैं क्या इसमें, open, open type of circulation पाया जाएगा। तो हेमा आप लोग याद कर लीजिएगा, ओपन टाइप ब्लड सर्कुलेशन पाया जाएगा। और क्लोज टाइप अगर आपको एग्जाम्पल लिखना है क्लोज टाइप में, तो एनिलिडा हो गया, सिफाइलोकार्डेटा हो गया। तो एक, एक इसमें था मोलस्का में एक एक्सेप्शन भी है, अभी आगे बताएंगे। तो वर्टिब्रेटा जो होते हैं उसमें एनिलिडा से लेके लास्ट तक क्या पाएंगे, क्या पाया जाएगा, क्लोज टाइप। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे से हम लोग क्या सिमेट्री से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि वीडियो लॉन्ग बनाना ही नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। और आप लोग जो स्टूडेंट हिंदी में देखना चाहते हैं और इंग्लिश में, तो दोनों में मैं कराऊंगा, चिंता मत करिए। बट आप लोग दोनों वीडियो देखिए, हिंदी हो या इंग्लिश हो, मैं तो दोनों ही कराऊंगा। तो आप दोनों वीडियो देखेंगे तो आप ही का फ़ायदा होगा हंड्रेड परसेंट। और हंड्रेड परसेंट अगर आप दोनों देखते हैं तो कोई क्वेश्चन आप गलत नहीं करेंगे एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट। ये आप ही समझ जाएंगे जब अच्छे से पढ़ाई करेंगे कि क्वेश्चन जब आप करेंगे तो आपको गलत नहीं होगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आप ही लोग के हेल्पफुल के लिए चैनल क्रिएट किया गया है। अच्छी अच्छी वीडियो आपको पड़ेगी और आपको 2021 में आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। Thank you.